तो हेलो दोस्तों आज में और मेरी फ्रेंट्स मिलके हम नागलेन सेंटर घूमने आये हैं तो यहां पर थोड़ा बहुत पार्क भी है अच्छा है नजरा और मुझे पता है कि मुझे नहीं बलकि आप लोग पीछे देख रहे हो कि मुझे पता है तो आगे चलके दिखाते हैं साइंस सेंटर के अंदर बहुत अच्छा चीज है तो आप विडियो पर बने रहें तो सबसे पहले में इसे आजमता हूँ यह क्या है तो दोस्तों देखें यहां पर एक प्रैक्टिस करने का जगह है इसा प्रैक्टिस करने का जगह तो मैंने सिर्फ लोगों की रिल्स में देखा था आज मैं सचमे करूंगा यहां पर हाथ रखूंगा और इसा पूस्ट करूंगा इस तरह का अद्बुत प्रैक्टिस तो मैंने जिन्दगी में पहले कभी नहीं कि तो मुझे लगता है हम अर्दों को ऐसा प्रेक्टिस करते रहना चाहिए ताकि हम सास्तर है और तंदरुस्त भी तो देखिए यह एक बड़ा टेलिस्कप है मैं यहां से जाक के देखता हूं साइद मुझे कुछ दिख जाए साइद पुरा तो एक साथ घुमते हैं लेकिन यह पढ़ती कभी नहीं और दोस्तों देखिए यहां पर आगे में एक डाइनेसर खड़ा करके रखा है काफी अच्छा से सजा के रखा हुआ है हलांकि आजकल इस प्रजाति का डाइनेसर ब्लिप्त हो चुके हैं और मुझे पता भी नहीं कि इतना अच्छा एक पार्क भी है और साइन सेंटर भी है तो आगे एक चिडिया है वह देखिए इसे भी काफी अच्छा से मतलब जो सजा के रखा हुआ है तो मुझे यहां के काफी अच्छा लग रहा है आगे जाके दिखाता हूं में दो प्रजाति का जीब यह भी अब इसका मुझे देखिए बिल्कुल ऑरिजिनल जैसा दिख रहा है और उस साइट में भी एक बना के रखा है तो यह चारो तरफ घूमने वाला है तो आभी मैं यहां बेटके घूम के दिखाता हूं आपको चलो भाई थोड़ा गुना दे अरे भाई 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 भ झात UP घंपको चलो १रा भाई भी नड़ा रिख फैंगा-। झात पराई पिल्कुल तो यहां पर हमारे भारतीय टीम एक बंदा क्रिकेटर खड़ा करके रखा हुआ है लेकिन अभी फिलाल में आपको पार्ट पार्ट ही दिखा रहा हूँ लेकिन इसको सिधा एंगल से देखा जाए तो एक ही बंदा मतलब बेट उठाके बले बाच करता हुआ पोजिशन पे द जाने वाला हूँ और असली मज़ा तो अब आएगा दोस्तों क्योंकि इसके अंदर ही बहुत कुछ है जो दिखाऊंगा आपको मैं जरूर वीडियो पे बने रहे हैं तो यहां पर एक म्यूजिक सिस्टेम रख दिया है जो की आर्ट नोट का है और उपर में नोट भी होता है जो दोस्तों आभी मैं इसका अंदर जाके दिखाने वाला हूँ इसमें स्विक नेरा स्थार दिखेगा पूर दिखते लिए वीडियो में तो भाई लोग यह तो पताई होगा आप सभी को जो की कहां पर क्या है वो मेप के जरिए LCD पर दिखाया गया है वो दोस्तों देखिए यह हमारे मुग का अंदर का जीब है और इस जीब के किस पार्ट से हमें कैसा स्वात का पता चलता है वो यहां पे लिख दिया है जैसे बिटार सोर और सूइट है यानि तीता खटा नमकिन और मीठा अभी जैसे में सोर दबाऊंगा यानि खटा तो जीब के इस द दो पार्ट से हमें पता चलता है जीब के और चौथा दबाऊंगा स्वीट यानि मीठा तो आभी यह तो लाइट जली नहीं रहा और अच्छा सबसे पहले सबसे पहले वाला भाग में मतलब यह लाइट जल रहा है यानि हमें मीठा का महसूस वहां से होता है और जैसे में पहले वाला बटन बिटर दबाऊंगा तो देखिए जीब के लास्ट भाग में लाइट जल रहा है यानि हमें तीता का महसूस उस भाग से हमें पता चलता है उस पार्ट से हमें पता चलता है तो यह मुझे काफी अच्छा लगा देखी यहां पे लिखा हुआ है इसके बार और यहां पर इसमेल टेबल है यानि हमें इसमेल कहां से केसे पता चलता है वो उसके बारे में कुछ है जान कर रहे हैं यहां पर मैं इसे ज्यादा घहराई से में देखने की कोशिश नहीं करूंगा क्योंकि वीडियो लंबा हो जाएगा और यहां पर देखिए कुछ लिखा ह हुआ है यह सब तो आपको भी पढ़ना अता होगा उसके नीचे एक बड़ा सा मुर्ती बना के रख दिया है और आगे चल के दिखाता हूं आपको अब यह क्या है भाई इसमें तो पानी टपक रहा है या पानी की बूंदे मुझे लगता है यह कुछ तो कुछ टाइमर जैसे की यूटिब में बहुत सारा देखने को मिलता है वैसे कुछ होगा साथ इसके बारे में मुझे जनकर यह इतना सारा है नहीं तो आभी मैं इसे प् लिखा हुआ है इसके बारे में मुझे ज़्यादा कुछ मालम नहीं है तो आगे चलता हूँ आगे भी बहुत कुछ दिखाना है आप सबी को यहाँ पे बहुत आच्छा चीजह रखा हुआ हुआ है यह तो यह दिखिए दोस्तों stereo hearing stereo hearing का मतलब दोनों तरफ जो सुनाई दे किया है साइथ कहीं से आवास देता होगा और हमें यह दो पाइप गान में लगाना होता है और यह falling ball है डेखते हैं यह falling ball का मतलब क्या है आगे मैं जाके दिखाता हूं आको और समझते और यह लड़की जो दूआ मांग रही है जैसे कुछ दिख रहा है अक्सर यह इसा नहीं है यह कुछ खेल रही है देखता हूं किस चीछ से खेल रही है ओ अच्छा यह है मज़ा गया दोस्तों मतलब फॉलिंग बॉल का मतलब यह रहा जो एलचीडी बड़ा इसकिन में दिख चला गया काफी अच्छा है या हूँ रोगे रोगे लिए अधर और यह पीनिट इमेज के बारे में मैं आपको बताता हूं देखें यहां पर एक चोटा सा बॉक्स रखा हुआ है इस कोने में और उस कोने में बंद है और लेकिन इसके अंदर जैसे मैं केमरा लेके दिखाता हूँ आपको देखे इसका आगे में अंथ दिखाई नहीं दे रहा है और इस साइट कैमेरा घुमाता हूँ तो देखे इस साइट का भी अंथ दिखाई नहीं दे रहा है क्योंकि यह इसलिए हो रहा है कि दोनों साइट पर ग्लस रखा हुआ है और और रिफ्लेक्ट आइस जो कि यहां पे बटन एक लगा हुआ है और एक पूस्ट करने का जगह है जैसे बटन डबा के हम पूस्ट करेंगे तो लेंस की जो पाउर रिफ्लेक्ट होता है किसी एक लेंस आँखों के हिस्से पर तो ज्यादा कुछ मैं उसके बारे में बताऊंगा नहीं और यह देखिए दोस्तों यह एक म्यूजिकल टेबल है दिखने में यह पाइप की तरह लग रहा है लेकिन यह इसे जो साउंड निकलता है बेल जैसे घंटी के जैसे लेकिन मुझे बजाना नहीं आता तो मैं जस्ट आपको दिखा रहा हूँ और देखते हैं आगे पर क्या है यह सब रखा हुआ है यहां पर भी एक बटन रखा गया है जैसे एक बटन प्रेस करेंगे तो इसकोने से उसकोने तो यह जो रिंग जैसा दिख रहा है वो उदर से उदर मने सरकता रहता है अभी मैं इसे नहीं टाच नहीं करूंगा आगे पर यह बहुत दिखाना होता है आपको और यह क्या चीज़ है भाई चलते हैं यह तो कुछ भी नहीं है और यह तो फ्लोर है यह अगर दिखाता हूँ देखिये आई यहां पर LCD पे कुछ दिखा रहा है यह सब तो पता है होगा आप सभी को इसके बारे में यहाँ पे देखे दोस्तों यहाँ पे Will लगा हुआ है और इसके बगल में ही एक बटन है और उपर में एक LCD है यह देखिए मुझे लगता है साइट इस Will को स्मार्ट विल लिखा हुआ है इस स्मार्ट विल को गुमा के बटन प्रेस करने से साहिए यहाँ पे कुछ दिखाई दे मैं एक बार कोशिश करता हूं इसे तो अब मेरा पास केमरा में नहीं है तो मैं मुझे खुद दिखाना पट रहा है मुझे काफी तक्लिप प्रेस भी यह गरे नहीं देख्छा कि कुछ दिखाई कर्लोन साथ दिख मैं अब करकी दिखाई दिया तो दोस्तों देखł Där ये कोन रान्स आफ फिल ऐसा कुछ है तो ये कोन जो है जो कोई physics नहीं समझता है वो कहते कि ये gravity के खिलाफ है यानि against आफ gravity ऐसा कुछ कहते है लेकिन इसे बारे की से समझे तो ऐसा कुछ भी नहीं है हम animation के जरिए समझे या देखे तो यह बिल्कुल सही है तो देखे इसका जो pipe जो है नीचे तरफ down है फिर भी वो जो कौन जो है उपर के तरफ यह लटका हुआ है तो यह देखे जो यानि pipe जो line है जो इसका तो यह कौन जो है भी type का है जैसे मैं इसे यह देखे जैसे मैं down के तरफ लेके छोड़ देता हूँ तो वो आपके तरफ जाके ही रुख जाता है क्योंकि यह कौन जो है वो भी type का है इसे जानने के लिए आपको 3D animation के तरफ जरिये देखना होगा और आगे देखता हूँ mirror magic यह mirror magic का मतलब मैं आपको बताता हूँ देखिए मैं जैसे mirror के इस side आता हूँ तो दिखाई देता है उस side आता हूँ तब भी मेरा थोपड़ा जो दिखाई देता है जैसे कि मैं कैमरा लेके खड़ा हूँ और पीछे में देखिए जो footprint है उस points है जैसे मैं आभी दिखाता हूँ दो जो food frame जो दो है यहां पर मैं खड़ा होके आगे दिखाता हूँ तो मुझे मेरा सकल दिखाई ने दे रहा है इसका मतलब यही है जैसे मैं थोड़ा आगे सरकता हूँ जैसे आभी देखिए तो मुझे दिखाई दिया मेरा चेहरा और फिर दूसरी तरफ सरका तो फिर भी दिखाई दिया जैसे मैं सेंटर पे खड़ा हुआ तो मुझे कुछ दिखाई नहीं दिया इसका मतलब यह यह दोस्तो और आगे दिखाता हूँ मैं आपको और यह दिखिए दोस्तो न्यूटन फर्स्ट लो ओफ मौसन है देखिए यह चक कुछ मालूम नहीं आपको साइंस चैनल देखना पड़ागा मालूम है लेकिन आपका मैं 3D के जरिये दिखाने सकोंगा आगे दिखाता हूँ यह क्या है सुनने की छामता होगा साइध यह उपर कुछ लिखा था मैंने ठीक से देखा नहीं तो यहां फिर एक पूस्ट बट इसा करने बैसा करने तो इतना मेले पास वक्त नहीं है सोड़ी जो पहले जो मैंने बताया वह सुनने का नहीं सुनने का जो यह है है एरिंग रेंज हमें कहां तक कैसा परकार का आवाज जो इसके बारे में लिखा हुआ है और बटन भी है स्टार्ट और प्लस मैनस दो बट सब्सक्राइब और यह हीरिंग रेक्शन टाइम कि मतलब यह स्पिकर लगा हुआ है यहां पर मतलब सुनने का जो टाइमिंग है उसके बारे में कुछ है यहां पर दो बटन लगा दिया गया है अभी मैं इसे बिल्कुल भी टास नहीं करूंगा क्योंकि मुझे इसके बारे तो इसा कुछ तो नजरा दिखा नहीं शाइद इसे देखना मुझे मालम नहीं वह साइट से कुछ तरीका से देखना होता है तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही और फिर मिलते रहेंगे अगले वीडियो पे काफी कुछ दिखाने को है फिर भी वीडियो लंबा होने के में सब कुछ दिखा नहीं पाया और अच्छा से इंटर्डेक्शन नहीं कर पाया तो मिलते हैं अगले वीडियो पे थेंक्यू फोर वाचिंट